दोस्तो आज मैं आपको लेकर आया हूँ राची के सरना होटल में जो की महिंदर सिंग धोनी के पामाउस के बिलकुल पास में ही है यहाँ डेली बल्क में 200 किलो मटन यहाँ बनाया जाता है इनका जो मटन है राची में बहुत ही पसंद किया जाता है और यहां इस hotel में जो सबसे ज़्यादा डिमांड है यहां मिलने वाले चरबी के चुस्ते की बहुत ज़्यादा डिमांड है तो आए चलिए इनके making देखते हैं और आपको टेस्ट करके बताते हैं बैका यह यहां को पीटर तो आप यह सर्ना होटल चलाते हैं इतना ज़्छा यह पर है ग्षाइं कि मुझे औरलाम विशन चाहिए वस्तो इनbot ऐसके मि another तो जो आपकी करी है यह आप रात से ही बने रात से ही अपना प्यांज हमारा भूंजाता है सब्सक्राइब कर देखने के लिए अभी थो दिर में मारा मतन भी आजाएगा तो तूस्डे को भी असी नभी बेज देता हूं और वैसे बागी दिनों में इसका डबल आप कर लिए एक सो साथ किलो पर डे की सेल है तुमारी है इतने प्रेमी हैं यहां पर लोग मतन के लिए तो दोस्तों अभी यह लेकर का हैं यहां पर मतन और यह एक खसी बकरे का मतन है कितने लाए हो भाई साब असी के लो यह आज़े देखो यार दोस्तों असी किलो की खबत है एक तिन में इनकी यह सरना होटल तो यह शुरुवात में क्या बन रहा है दर यह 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 चावल अचा अब होट हम इनकी बेसिता है चलते रहा चलते रहेगा चलते रहेगा चावल ना यह मित्ती की जुली और रहा ज़िए और यह चाल हम आप तो आफ दोस्तों धेख सकते हैं यह तो ग्रेविया हमारा मसाला रेडी हो गया है अब इसे हम यहां दूल में डिवाइड करने वाले हैं हैं इस दे रहे हैं ? worst करें व इसथे दे रहे हैं डिया इस ** करें वहा कि इस एल करें दे हैं यह तो चलते रहें वो चलते रहेगा वहारा कॉस्टरम खाल씨 का यह चायं चाहँ के साथ पसंद करते हैं यहां यह रोटी का सिस्टम नहीं है तो यह अभी इस बागों नहीं पानी डाल रहें क्या कर रहे हो अभी इसमें हमारा मतन दुलाएगा अच्छा मतन दो होगे इसमें यह देखें जब यह 80 किलो मतन है हमारा मतन दोल चुका है इसा किया रहहा है में ये दोस्तो यह आपने सफ बोलों चुस्ता एक कम चलता एक लेकिन पतना और रांची में बाहता जार करें गौत कंड़ ईया सबकत है यूदे जिखता है जिसका रचताएचा यह होता है, विकता है तो इसका रचता रचता है मतलब है? यह अतीस पार्ट है, कोछनों गलत समझते हैं यह गलत नहीं, स्टोमेक के इंटस्टाइन है इसे जएमें चर्वी भरके इसको में उल्टा कर देते हैं और यह खाने में बहुत मज़ा था यह मतन से ब्यादा मज़ा यह पसंद करते हैं कि लोग 10 मिट में खतम जाता है जैसे स्टार्ट होगा तब आते के साथ चुस्ता-चुस्ता-चुस्ता करने लगते हैं अच्छा मजब दस मिट में खतम हो जाएगा तो पूरा जो इन्हों है यह मतन जो है इसमें डाल दिया है दोकर के अच्छे से एमडी एज का गरम मसाला यह माधा जालते है इतलता गरम मसाला ढलतो लोगों को ऐसे चलन मीं होती एक्दम महीं होता है और दलाएगा मसाला वोस्ता-था देख सकते हो मतलब यह चार खंड और पटना साइड में जो है ना यह मसाले और दो गरम ना चट परटा-खाना यह नहीं लगा हुआ है न काली मेट नॉरह भूरह रांची लोग इस में खाना बहुत पसंद आता है अब पानी निकाल रहा है इसका निकल गया पानी देख सकते हैं अरे वा यार तो गरम गरम चावल है चावल यहां पर थोड़े मोटे होते हैं अपर लेकिन सफ्ट है विसकी ग्रेवी जो है न उसमें तो मोटा चावल मज़ा आजा जाए और यार खुश्मु जो थी ना उसकी है मटन जब देशी है तो चावल भी देशी होना चाहिए तो वह जो अभी अपन ने मटन जो पूरा रेडी किया था है ना वहां पर जो हो रहा है वह कितनी देर बंगर करके रेडी हो जाएगा यह हमारा आदा घंटा में यह भूजा जाएगा को दोस्तों बस यह अब आद सब कुछ आपको मिलता है मटकी में दिखा रहे थैप अचा मलब इसको डोक्यूमेंटरी बन चुकि आपके दुगान पर इस कभाए है महेंद्र सिंग ने आपके यहां से खाया है महेंद्र सिंग दोनी ने भी खाया है इस अच्छा उनका तो यह बगल में यहें फार्म उस कि पिठे कि अगर आप शॉकीन है तो आपको पता हूगा खीरमोन क्या होता है और खीरमोन छेने से बनता है बहुते बढ़िया यह एक स्विंटेश होती है तो यह देखर है आपको दिखायाता हूँ रबडी के साथ यहाँ पर सर्फ किया जाता है इसको बहुत ही शानदार यह देखिए आपको लेकर करके बताता हूं तो यह देखिए यह पहला बाइट अब यह खा करके देखते हैं आए है कि बार बढ़िया है मदब जादा मीठा भी नहीं कि उससे टेज दब जाय है नहीं टेज बहुत सहीर है और अब के साथ कॉंप्लिमेंट कर रहे कि मैंने राजिस्तान में भी एक बार खाया था ल Legger राजिस्तान में रबड़ी नहीं मिलता राची में रबड़ी के साथ मिलता है अगर दोस्तों अगर आप मीठे के शौकी ओ refuse तो यहां पर आईएगा मट्की में सर्व होता है और इसका जो एड्रेस है जो धजो धुर दुकान दिख जाएगी और यहीं पास में और भी बहुत सारी नॉन्वेच की दुकान है अगर आप नॉन्वेच काने जाए तो वह खा सकते हैं मीठा खाने तो आप यहां जरूर रहेगा एक बार दनबाद मतलब यह प्रेंड है यह दनबाद से हैं बोर रहे कि इधर का प्रेंगे आप जाएंगे बहुत बड़ी है यहां तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहां पर यह पत्तल दुल रहे हैं और यह यहां पर इन्हों ने लगा दिया हैं दूल करके रेड़ी कस्टमर अल्रेडी आना स्टार्ट हो गए हैं मैं देख रहा हूं अंदर लोग और यहां देख सकते हो दोस्तों यह देख सकते हो यह है चुस्ता बोलते हैं इसको जारखंड राची पटना में बहुत चलने इसका यह प्यूर्ली फैट है ना यह मतन से ज़्यादा बढ़ियां लगता है यह लोग सब चुस्ता लवर देख यह तो मतलब यह जो बन रही ह सब्सक्ति मातन और अध्यस के लिए नियुक्त कितमें हो जाए Gerhout तो बहुत ही सब्सक्ता होता है तो यह प्यृबली फैट है ना इसके लिए पांस के लिए पहले आइसे देख सकते हो अज मलश्ता है अब आप क्टंग करें फूरी तरिके से लिए , अब हैं पूरी तरीके से पुर्य था फाह मांग है क्la, लावक भाइ बेस्ट पूरा हें में कितने सम Dalg जाए गा चलिए बहुत बड़ी है तो इस तरिके से कि ये दीनge है यू और यह हैं महाल dhr सब वही रहते हैं पूरा फैमिली रहते हैं बहुत बड़ी है यह देखो दोस्तों यह प्रिप्रेशन होती है इनकी पत्ते पे पहले चावल बिचाए जाते हैं यह चिप्स बोलते हैं इसको और इसके बाद में देखो मटन को दोने में रख्के इस तरीके से प्रिपेर किया चाहिए जाता है और अब यह ऐसे का इसा सर्व हो जाएगा यहां पर कि यह बहुत बुख लगी थी तो चुस्ता अपने मगा था यह रहा था रहा है बहुत मज़ा लगता है खाव कॉज सिखा कर दिखा कैसे घ्रते है इसको यह देखो अलग पीस यहां पर यहां पे अलग पीसे और इसमें इन्होंने चुस्ता डलवाएं अपने अपने अकोर्डिंग लोग कस्टमाइज कर सकते हैं यहां पर अपने अकोर्डिंग लेते हैं लोग यहां पर बहुत मज़ेदार है बहुत बढ़िया दोस्तों देखो यह इंजॉई करें अपने खाने को हम भी जाओ यहां एक प्रड़ लगेगा भी चावल के सट्रिन कॉंटिटी होती है ना दो कट्वर देती है बीच में लोग एचा है दो के बाद इसमें हम चटनी डालते है यह कौंशी चटनी है क्या क्या है यह थनिया पता टमाटर मिर्चा चटनी है जो यहां बहुत फेमेस है चटनी के लिए बहुत है कि हम चटनी खाने और यह सलाद मदब यह आप दे रहे हो प्यास का तुपड़ा और यह हमारा चिप्स चिप्स को क्या बोलता है यहां लोकल में तो अब इसमें लगाते है मतन यह लगकर क्या आएगा यहां पर इसमें से पीस निकाले डालेंगे और कि कटवा दो यह में पीछ को знает गयर में चुछताइं लेकिन आप काट दो इसको थोड़ा सपया फेट होता है यह किस तरा से यह अंदर कि यह फिंधू होती है तो यह ड हमारा है शाप तो यह कैसे लगती है यह भी होती है चर्बी यह भी चर्बी यह यहां पहते हैं लोग हम यह बहुत जादा पसंद अब तरी लोग यह और फूरा पीस भी लेके जाते हैं एक दम पूरा लेकी चल जाते हैं बहुत लोग होते हैं देदेवा चुस्ता चुस्ता का पीस है एक छीज हम इसमें डलवा रहे हैं तो यह हमारी फ्लैट लग गई है सब्सक्राख को एब यह हमारी प्लेट अब मैं आपको यहारी प्रिपरेशन अब मैं आपses का और उसका टेस्ट यह स्क obsOD कि पते में पत्य दोने में इन उनिह सब्जी देए ही सबसे पहले देखो यह सब अब da Just a ऐने यह ऊपे यह पर यहीं कि और यह उसको बोलते हैं झिल थे और यह उण दिखा देता हूर यह नहीं है बटर है बखरे का औरहिंश करते हैं यह बहुँ सबसटे हैं और यह विरमाइब हां पहुत सब होका neutrality इसका चूस्ता है यह बाद गरम है कि अधुमने को सबब्स है अब्रेख सब्सक्राइब आप देख सकते हमें खागर के डिखते हिर इसका तेघंड गरम है चावल भी सेड़ा बाइट भीसीक अिसट भाइट बिल्कुल मुह में जाके घुल जाएगा आपको और जो फैट का टेस्ट होता है वो देगा और उसके अलावा जो इनकी आपने देखा था जब करी बन रही थी तो जब करी मेकिंग होती है तो यह बहुत सारे मसाले डालते हैं गरम मसाले डालते हैं अचा खुद के पिसे वे दालते हैं वो अलग और पैकट वाले होते हैं वो अलग डालते हैं इसलिए जो इनकी जो यह ग्रेवी है ना होती चटपटी है और इन्होंने बताया था चटपटी यहां पर खाना बहुत पसंद करते हैं लोग अब बात करते हैं अब उनको कौन से कौन से पीस मिले देख लेते हैं गरम गरम में धुवा निकल रहा है आपको दिख रहा होगा और यह देखो इसके पकावड में आपको दिखा जेता हूं है यह देखो है हलागी अभी घस्क बनाए इसलिए थोड़ा सा अइसा है लेकिन यह देख रहे हो तो थोड़ा सा ऐसे किचाव कर के है अब उसको Mix करते हैं तोड़ा इसमें और डालतेते हैं इसके ग्रेवी यह देखो यार यह है महौल पीस के साथ इसको खागर के देखते हैं घरम है बहुत पूरा खेल जाना वह ग्रेवी का इंगी जो करी है न वो जो लोग फैट पसंद करते हैं वह इसे चुस्ता जैसे और जो अलग से भी फैट में डाला जाता है पीसिज आप जो चाहें वह इनसे मांग सकते हैं ले सकते हैं क्योंकि यहां पर मैंने जब बात कि थी तो यह बोलत जगा भी खास है और जगा में क्या खास बाते में बतायता हूं सर्णा उटल की लाइन में सिर्फ 200-200 मीटर की दूरी पर धोनी जो क्रिकेटर है उनका फामाउस है और इन्होंने बताया था वो भी आते जाते यहां से कभी कबारी लोग देख लेते और उनका स्टाफ यहां से मंगबाता है खाना और खाता है अभी चट्नी यह नोंने चट्नी दिए यह वाली मैं आपको थोड़ी ची दिखा देता हूं यह प्याज और धनिया लैसुन पुदीना मिला करके चट्नी बनाए गई है इसको अपने बढ़ चावल के साथ खाते हैं प्यास की जो होती ना वो कूटते हैं अपन घरों में अपनी घर वाली थोड़ी दरदरी होती है लेकिन यह फाइनली ग्राइंड की हुई है तेज भौस सही करती है कि मैंने देखा लोग सुबह सुभी आ जाते हैं यहां पर हम लोग यहां पहुंच गए थे साड़े साथ बजे साथ बजे आये थे हम तब तो इनकी करी रेडी हो गई थी और उसके बाद इनका मटन आया था वो मटन प्रोसेस हमने आपको दिखाई थी यहां पर लोग नौ प्लेट में पूरा चुस्ता लगवा लिया था एक कस्टमर आये थे उन्होंने पूरा चुस्ता लगवाया और पीटर बता रहे थे कि यह चुस्ता दो लोग खा सकते लेकिन वह एक आदमी ने अकले ऑडर गिया था बहुत बढ़िया है अगर आप रांची आते हो तो यह एक फेमस जगाओं में से एक है जहां पर आके आप यह पूरी प्रिप्रेशन खा सकते हो इस पूरी प्रिप्रेशन की जो प्राइज है वह 130 रुपीज है यहां पर मैंने देखा मतन मतलब अपने राइस स्थान से सस्ता है मतलब पूरा खेल ग्रेवी का है मैं अभी भी कह पूरा खेल इनकी जो करिये ना उसका है मटन मटन पीस और मैं आपको दिखाए ओर वेदिई पीस यह बहुत अच्छे अच्छे देते हैं ज़िए चाप का पीस है कि पूरे भरेवे मतन रहे में नली लिया था नली में पीस में मटन बहुत अच्छे से था चाप में भी की म मदब यह बहुत यूज कोईंटिटी है कि सुबह सुबह यह प्रिपरेशन खाना मेरे लिए थोड़ा सा अलग है अगर आपको पसंद आप पसंद करते हैं तो बिल्कुल आईएगा टेस्ट एक नमबर है रांची में बहुत कुछ और भी एक्साइटिंग और यूनिक आपको आगे देखने को मिलेगा तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर देना वीडियो को लाइक कर देना आगे और भी ऐसी वीडियो आएंगे तो दोस्तों यह थी पूरी प्रिप्रेशन खा करके हमने आपको बताया रेटिंग और प्राइज आपने इसकी जान ली और मैं आपको बता दू हम हमारी वीडियो यूट्यूब पे तो डलते ही हैं उसके अलावा मेरी वीडियों को फेस्बूक पे दालता हूं और इंस्टा पे बी डालता हूं इंस्टा पे आपको मेरे सारे अपडेट्स मिल जाएंगे हम कहां जा रहे हैं क्या next हम शूट करेंगे even रांची आने से पहले भी मैंने अपडेट दे दिया था कि मैं राची जा रहा हूं अगर आपके कोई suggestions हो even ये वीडियो देखने के बाद भी अगर आपके कोई suggestions हो तो आप देज सकते और अब मैं आपसे मिलूँगा किसी और दिन किसी और नए रांची के साइगे के साथ तिल देन बी हैपी